नमस्कार, आप सभी ने बच्पन में ये कंचे ज़रूर खेले हैं, मुझे भी कंचों से बहुत प्यार है, लेकिन आज मैं आपको कंचे नहीं खेलाओंगा, आज इन कंचों की ही मदद से हम गणित का एक निया टॉपिक सीखने की कोशिश करेंगे, आईए, कंचे भी खेलें और सीखेंगे, जी हम, आज हम कंचों की मदद से भिन्ने सीखने की कोशिश करेंगे, हमारा टॉपिक है तुल्ले भिन्ने, यानि की equivalent fractions, मेरे पास कुछ कंचे हैं, इन में से एक कंचे को मैं यहाँ, अंच्वाले खाने में, और दो कंचों को हर वाले खाने में रखता हूँ तो मेरी जो भिन्न बनती है, वह बनती है, एक बटा, दो, जहाँ पर एक अंच्वाले खाने में फिर से एक कंचा, हर वाले खाने में फिर से दो कंचे रखता हूँ अब अंच्वाले खाने पर मेरे पास कंचों की संख्या हो गई है दो, और हर वाले खाने में में मेरे पास कंचों की संख्या हो गई है, चार अंश दो हर चार इसी प्रकार से जो हमारे पास सबसे पहली संख्याती एक बटा दो इसी अधार पर मैं फिर से अंश वाले खाने में एक कंचा और हर वाले खाने में दो कंचे रखता हूँ अब मेरे पास अंश वाले खाने में जो कंचो की संख्या है वो हो गई है तीन और हर वाले खाने में मेरे पास कंचो की संख्या हो गई है एक दो तीन चार पांच और छे एक बार फिर से मैं हर है छे एक बार फिर से मैं कुछ और कंचे लेता हूँ पहली तर्ष पर ही अंच्वाले खाने में एक कंचा हर वाले खाने में दो कंचा अब अंच्वाले खाने में मेरे पास कंचो की संख्या हो गई है एक, दो, तीन, और चार और हर वाले खाने में मिर पास कंचों की संख्या हो गई है एक, दो, दीन, चार, पान, छे, साथ, और आठ यानि कि अंच, चार, हर, आठ आपने देखा होगा कि इन कंचों को रखने में हमने एक ही पैटरन फोलों किया है वो है अंच में एक, हर में दो अगली बार फिर से अंच में एक, और हर में दो कंचे इससे हम यह देखते हैं कि एक ही पैटरन है इसका मतलब यह सभी बिन्ने जो हमने बनाई हैं यह सब आपस में बराबर होंगी और इसी प्रकार की बराबर बिन्नों को हम तुल्ले बिन्ने यानि कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन्स कहते हैं देखा आपने कैसे जिन कंचों से हम कितने मनरंजग खेल खेलते हैं उन्हीं कंचों के मदद से हम कणित की कॉंसेप्ट भी सीख सकते हैं आशा करता हूँ आइंदा तुल्ले बिन्नों में कभी आप कन्फ्यूज नहीं हो